नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका साइंस की महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी PART=22 के बारे में। ठीक है, तो हम 22 तक का हमारा सफ़र हो चुका है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न बताता हूँ मैं, तो आप कंठस्थ इन्हें याद रखिएगा, आगामी एग्जाम में आपको कहीं ना कहीं प्रश्न देखने को मिलेंगे। ठीक है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी बजा दीजिए। ठीक है, तो शुरू करते हैं video को। सबसे पहले प्रश्न आता है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो वो है सोडियम क्लोराइड। ठीक है, जिसे एन ए सी एल कहते हैं। फिर बात करें समुद्र जल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला लवण कौन सा है? तो वह है सोडियम क्लोराइड। ठीक है, एन ए सी एल सर्वाधिक समुद्र का जो जल होता है उसे खारा होता है, तो उसमें सोडियम क्लोराइड की मात्रा बहुत अधिकता से पाई जाती है। चूने के पानी को दूधिया कर देता है, चूने का जो पानी है उसे दूधिया कर देता है, तो वो करता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ठीक है, सी ओ टू जो होती है वो चूने को पानी को दूधिया कर देती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है, तो वो किया जाता है एथिल एसीटेट का। ठीक है, कैल्शियम कार्बाइड पर जल की प्रतिक्रिया द्वारा उत्पन्न गैस कौन सी है? तो वो है एसिटिलीन। ठीक है, परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है? तो वो है सी बारह। ठीक है, सी बारह जो होता है वो परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक है। रेडियो सक्रियता की इकाई क्या है? तो यह है क्यूरी। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी होती है? तो यह होती है तीन। ठीक है, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। चूना पत्थर जिसे लाइमस्टोन कहा जाता है उसका रासायनिक नाम क्या है? तो वो है कैल्शियम कार्बोनेट। ठीक है, C O C O three, C S C O three. ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो वो है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। ठीक है, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक प्राप्त करते हैं तो ये प्राप्त की जाती है फफूंदी से। ठीक है, सफ़ेद स्वर्ण किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है प्लेटिनम को। ठीक है, प्लेटिनम को सफ़ेद स्वर्ण के नाम से जाना जाता है। द्रव सोना क्या कहलाता है? तो द्रव जो सोना है उसे पेट्रोलियम को कहा जाता है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन वाल्ट इकाई क्या है? तो वो है ऊर्जा की। ठीक है, इलेक्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो वाल्ट इकाई है वो ऊर्जा की इकाई है। जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो वो है C S O four point two H two O. ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो वह है त्वचा। ठीक है, मानव शरीर की सबसे बड़ी अंग है त्वचा। त्वचा का रंग किसके कारण होता है? तो यह होता है मेलानिन के कारण। ठीक है, त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? तो उसे कहा जाता है एपिडर्मिस। ठीक है, एपिडर्मिस त्वचा की ऊपरी सतह को कहा जाता है। उत्तकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो उत्तकों का जो अध्ययन है वो कहलाता है हिस्टोलॉजी। ठीक है, हरित गृह प्रभाव से संबंधित गैस कौन सी है? तो यह है सी ओ टू। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, कार्बन डाइऑक्साइड हरित गृह प्रभाव से संबंधित गैस है। कॉफ़ी प्राप्त की जाती है, तो कॉफ़ी जो है वो प्राप्त की जाती है बीजों से। नोबेल का तेल क्या कहलाता है? तो नोबेल का जो तेल है वो उसे कहा जाता है ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन। ठीक है, रेनकोट बनाया जाता है तो ये बनाया जाता है पॉलीकार्बोनेट्स के द्वारा। प्रतिरोध का मात्रक क्या है? तो वो है ओम। ठीक है, प्रतिरोध का मात्रक ओम। ल्यूमेन इकाई है तो ल्यूमेन जो इकाई है वो है ज्योति फ्लस्क का। ठीक है, कैंडिला मात्रक है, कैंडिला जो है वो ज्योति तीव्रता का मापक है। पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करता है तो वो करता है ओजोन परत। ठीक है, एक्सरे के खोजकर्ता कौन है? तो यह है डब्ल्यू सी रॉन्टजन, ठीक है। एक लड़की झूले में बैठकर झूल रही है, ठीक है। यदि वहाँ एकाएक खड़ी हो जाए तो दोलन क्या होगा? जो दोलन काल है वो क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, स्थिर रहेगा, क्या रहेगा? तो उसमें परिवर्तन होता है, कम हो जाएगा, ठीक है। दोलन मान जो है वो कम हो जाएगा। जब किसी गत-, गतिमान पिंड की गति हो तब उसमें लगने वाला समय क्या होगा? तो वो होता है आधा हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में बात की हमने। पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।